दोस्तों, आप जो ये सामने खाद देख रहे हैं इसे हमने अपने किचन से निकलने वाले वेस्ट मटेरियल से तैयार किया है। तो आज हम आपको इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कि आप कैसे किचन से निकलने निकलने वाले अपने वेस्ट पार्ट मटेरियल से, मतलब जो सब्जियों के छिलके हैं, फलों के छिलके हैं, इनकी मदद से कैसे एक बहुत अच्छी ऑर्गेनिक खाद तैयार कर सकते हैं। मतलब कैसे kitchen waste compost को आप अपने घर में ही बना सकते हैं, वो भी बड़े आसानी से। एक महीने के अंदर ही आप अपने जो है fully decompose kitchen waste compost तैयार कर लेंगे। और इसके लिए मैंने जो compost bin बनाई है उसे भी मैंने गमलों की मदद से ही बनाया है, जिसमें ना तो किसी प्रकार की स्मेल आती है और ना ही इसमें किसी प्रकार के कीड़े बनते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें। लास्ट तक देखने के बाद आप समझ जाएंगे कि घर में अपनी खुद की किचन की जो वेस्ट है उससे कैसे आप ऑर्गेनिक खाद बना सकते हैं, जिसे आप अपने किचन गार्डन में इस्तेमाल कर सकते हैं और भरपूर सब्जियां जो है पैदा कर सकते हैं। साथ में यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए समझते हैं हमने kitchen waste कैसे तैयार किया है। kitchen waste को तैयार करने के लिए हमने जो compost bin है वो घर में ही बनाई हुई है। जैसा कि आप देख रहे हैं, दो गमलों की मदद से हमने kitchen waste compost bin तैयार की है। इसकी कॉस्ट मुझे केवल दो सौ रुपये ही पड़ी है और इसे मैंने खुद तैयार किया है। आप देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि इसकी स्टेप क्या है। तो इसमें हमने दो गमले लिए हैं, जिसमें हमने यह बड़ा गमला लिया है, लगभग ये बारह से तेरह इंच है, जिसमें हमने नीचे छेद बना लिए हैं और अब हम इसमें ऊपर भी छेद बना लेंगे। जो हमारी हम kitchen waste से जो खाद तैयार करते हैं वो एनारोबिक मतलब सॉरी एरोबिक रिएक्शन में बनती है, मतलब इसमें ऑक्सीजन जाना बहुत ज़रूरी है। जितनी अच्छी इसमें हवा का सर्कुलेशन रहेगा उतनी अच्छा जो है हमारा जो kitchen waste से जो है खाद तैयार होगा। तो इस तरह से हम पूरे चारों तरफ जो है छेद बना लेंगे। छेद बनाने के लिए हम इस तरह की जो है कैया का इस्तेमाल कर रहे हैं। इलेक्ट्रिक होती है, जिसे आप कहीं से भी परचेस कर लीजिए, या आप चाहें तो किसी भी आयरन या मेटल की रॉड को जो है आप गर्म करके भी उसका इस्तेमाल छेद बनाने के लिए कर सकते हैं। इस तरह से आप पूरे जो गमले हैं उसमें छेद बना दीजिए और इसमें नीचे और ऊपर हमें छेद रखने हैं। और छेद का मेन काम रहेगा हमारी जो है compost में जो है प्रॉपर एयर सर्कुलेशन को बनाए रखना। तो देखिए, हमने पूरे जो है हमारे गमले में ऊपर की तरफ छेद बना लिए हैं चारों तरफ, और हमारा ये गमला जो है बनकर अब रेडी हो गया है। इसमें नीचे छेद है और ऊपर छेद है। तो पहला गमला जिसमें हम हमारा किचन का वेस्ट डिकम्पोज करेंगे उसको हम रखेंगे। तो देखिए ये है, इसमें किसी भी तरह का हमने छेद नहीं किया हुआ है। जो छोटा गमला है लगभग आठ इंच का, और ये बड़ा गमला है जिसमें हमने नीचे देखिए ऐसे छेद बनाए हुए हैं और साइड में छेद बनाए हुए हैं। नीचे वाले गमले का काम रहेगा जो भी लिक्विड पार्ट है उसे कलेक्ट करना, और ऊपर वाले गमले का काम रहेगा जो भी ठोस हमारी खाद है उसको कलेक्ट करना। तो जो भी हमने छेद बनाए हैं उससे लिक्विड पार्ट भी जो है हमारा नीचे स्टोर हो जाएगा और नीचे वाले गमले में जो है लिक्विड स्टोर रहेगा। और ये जो होती है जिसको हम गमले के नीचे यूज करते हैं वो वाली प्लेट है एक्सेस वाटर के लिए कलेक्ट करने के लिए, तो इसको हमने इस तरह से ऊपर लगाकर फिक्स कर दिया है। और ये देखिए हमारी compost bin बनकर तैयार है और जिसकी मदद से हम अब खाद अपना तैयार करेंगे, वो भी किचन से निकलने वाले जो भी वेस्ट मटेरियल है उससे। तो अब आप देखिए यहाँ पे हम आ गए हैं और अब हम खाद तैयार करेंगे। तो खाद तैयार करने के लिए आपको ज़रूरत होगी कुछ इस तरह से ग्रीन, जो भी आपका किचन से जो भी पार्ट निकलता है ग्रीन, आप अपनी सब्जियों के छिलके हो गए, फलों के छिलके, आलू के छिलके और भी बहुत सारी जो भी ग्रीन लीफ पत्ते वाली चीज़ है उनको साथ में, जैसे अंडे के छिलके हो गए जो कि कैल्शियम का काफ़ी अच्छा सोर्स होते हैं, चाय की पत्ती हो जाती है, ये सारी चीज़ें हमारी डे टू डे लाइफ में किचन से हमें मिल जाती हैं, तो इन्हें हम स्टोर करके रख लेते हैं। साथ में हम इसी में हमें लगेंगी कुछ ड्राई लीव्स या कार्डबोर्ड के टुकड़े भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका क्या काम है हम आपको आगे बताएंगे। साथ में हमने लिया है कुछ पुराना compost जो कि गोबर की खाद है और थोड़ी सी हमने ली है इसमें मिट्टी। इतनी सारी चीज़ों की हमें ज़रूरत होगी और ये सारी चीज़ें आपके गार्डन में अवेलेबल हैं और जो किचन से निकलने वाला सामान है वो आपके किचन में ही मिल जाता है। तो शुरुआत हम करने वाले हैं, एक एक लेयर हम इन सारी चीज़ों की डालेंगे। शुरुआत आप किसी भी एक लेयर से करें, लेकिन मोस्टली टाइम हम जो है कार्डबोर्ड के टुकड़े या मिट्टी से शुरुआत करते हैं। तो नीचे हम देखिए ये कार्डबोर्ड के टुकड़े हमने काट रखे थे, हमने उन्हें नीचे डाल दिया है। और इसके बाद हम थोड़ी सी ड्राई लीफ भी इसमें डाल रहे हैं। आप इन्हें नीचे या ऊपर किसी भी लेयर में डाल सकते हैं। compost bin का जो एक लेयर बनाने का प्रोसेस होता है आप उसे अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं होता कि नीचे आप मिट्टी ही डालें, ड्राई लीफ ही डालें, तो जो आपको सही लगे आप उसे डालिए, लेकिन लेयर बाय लेयर ही आपको सारी चीज़ें इस्तेमाल करनी है। इसके बाद हम डालेंगे हमारा जो पुराना compost है उसको। तो देखिए थोड़ा सा हमने यहाँ पे compost इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास पुरानी खाद नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके बगैर भी ये काम हो जाएगा, लेकिन फिर आपको मिट्टी का इस्तेमाल करना पड़ेगा, मतलब इस स्टेप में आप यहाँ पे मिट्टी डालेंगे। इसके बाद जो है हम हमारे जो kitchen waste से निकलने वाला वेस्ट मटेरियल है हम इनको कलेक्ट करके रख लेते हैं और फिर हम इनको डालेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं सामने हमने बनाना के छिलके ले रखे हैं और जो कि पोटेशियम का काफ़ी अच्छा सोर्स होते हैं और हमारी जो खाद में जो है पोटेशियम की मात्रा बढ़ाएंगे, इसलिए हमारी खाद काफ़ी अच्छी होगी। तो बनाना जितने भी आप फलों के छिलके हैं सारे इस्तेमाल करें आपके किचन की जो खाद बनाते हैं आप kitchen waste से निकलने वाले जो भी किचन से जो भी कचरा निकलता है या जो भी पत्ते निकलते हैं उनसे खाद बनाने में सारी चीज़ों का इस्तेमाल कीजिए। जितनी आप अलग-अलग चीज़ों को अपने compost bin में डालेंगे उतनी ही आपकी खाद जो है न्यूट्रिशन से भरपूर रहेगी, मतलब पोषक तत्व उसमें उतने ज़्यादा रहेंगे। जो ग्रीन हम चीज़ें डालते हैं इसका मेन काम होता है नाइट्रोजन प्रोवाइड करना। तो जितने भी हमारे ग्रीन मटेरियल हैं इसे हम डालेंगे नाइट्रोजन के लिए।
और आप देख रहे होंगे कि मैं यहाँ पर जो है जितना भी हमारा किचन से सामान निकला है उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में जो है कट करके डाल रहा हूँ। इसका मेन रीज़न ये होता है कि इससे जो है कंपोस्टिंग की प्रोसेस जो है काफ़ी फास्ट हो जाती है। आपका जो है kitchen waste से जो है खाद वो एक महीने में ही तैयार हो जाएगा। इसका रीज़न ये होता है कि जैसे ही आप अपने सब्जी के छिलकों को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं तो वो छिलके जो है उनका सरफेस एरिया बढ़ जाता है और बहुत सारे माइक्रोब्स अलग-अलग जगह से उस पर जो है काम करते हैं और उसे डिकम्पोज कर देते हैं, जिससे ये सारे जो हैं छिलके बहुत जल्दी डिकम्पोज हो जाएंगे। नॉर्मली जो है अगर आप सीधे छिलकों को डाल देंगे तो उस खाद को बनने में तीन से चार महीने, कभी-कभी छः महीने तक का भी समय लग सकता है और आपका जो है, अ, अ, खाद जो है पूरे अच्छी तरीके से डिकम्पोज नहीं होता। तो हमेशा ध्यान रखें कि छिलकों को छोटे-छोटे टुकड़ों में ही काट कर डालें। बड़े जो भी पीस हैं उन्हें छोटे टुकड़ों में काट लें, या तो आप उनको जब छीलते हैं, जब छिलका निकालते हैं तब ऐसा कर लें, या जब भी आप compost bin में उन्हें डालें तो तब आप उन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से काट लें। इसके बाद सारे जो टुकड़े हैं हमने यहाँ देखिए ग्रीन लीफ के काट कर इसमें डाल दिए हैं और अब हमने पूरी एक लेयर चढ़ा दी है जिसमें हमने पूरा ग्रीन मैटर हमारी compost kitchen waste compost bin में जो डाल दिया है। अब हम इसके बाद जो हमारी दूसरी चीज़ है अब हम इसमें डालेंगे। जैसे कि आप ये देख रहे हैं अंडे के जो छिलके हैं वाइट, ये कैल्शियम का बहुत अच्छा सोर्स होते हैं। अगर अपने गार्डन में आप जैसे कि ब्रिंजल, टमाटो प्लांट लगाते हैं तो उनमें कैल्शियम की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो उसे पूरा करने के लिए आप इस तरह से compost bin में ही अंडे के छिलकों को ऐड कर सकते हैं। इससे आपका जो है कैल्शियम आपके compost खाद में जो है कैल्शियम मिल जाएगा और आपके प्लांट जब आप इस खाद को अपने पौधों को देंगे तो उसे बहुत अच्छा जो है कैल्शियम मिलेगा। इसके बाद हम यहाँ पे डाल रहे हैं चाय की पत्ती। चाय की पत्ती अगर आप ध्यान रखें कि जब भी इस्तेमाल करें अपनी compost bin में तो उसे अच्छे से पानी से धो लें। पानी से धोना बहुत ज़रूरी है ताकि इसमें माइक्रोब्स जो है सही से रिएक्ट कर पाएँ, इसमें शुगर की मात्रा नहीं होनी चाहिए। चाय पत्ती हमने डाल दी है। इसके बाद जो भी हमारी ग्रीन लीफ और जो भी हमारा ग्रीन मैटर और बचा हुआ है हम उन सभी को डाल देंगे। आप अपने इसके बाद देखिए हमने यहाँ पे जो है ड्राई लीव्स को डाला है। ड्राई लीफ जो हम डालते हैं, सूखे पत्ते आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। सूखी चीज़ जो होती हैं, जो ब्राउन हम जिसे बोलते हैं ब्राउन चीज़ें, वो आपको डालनी है। कार्डबोर्ड का आप यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका मेन पर्पस होता है आपकी जो है compost bin में नमी को कम करना, क्योंकि अगर आपकी compost bin में बहुत ज़्यादा नमी रहेगी तो बहुत ज़्यादा लिक्विड पार्ट रहेगा तो आपकी जो कंपोस्टिंग की प्रोसेस है वो स्लो हो जाएगी। तो इसके लिए हम जो है ड्राई मैटर डालते हैं। इसके सबसे अच्छा जो सोर्स होता है वो होता है सूखी पत्तियां। तो आपके गार्डन से जो भी सूखी पत्तियां निकलती हैं आप उनका इस्तेमाल कीजिए, या आप बाहर से जब भी पतझड़ का समय होता है उस समय पत्तियां ला के इकट्ठा कर लीजिए और साल भर अपनी compost bin में उनका इस्तेमाल कीजिए। तो आपकी जो कंपोस्टिंग की प्रोसेस है बहुत ही फास्ट हो जाएगी। तो कार्बन और आपको नाइट्रोजन का रेशो बनाना है। कार्बन आपको मिलेगा ब्राउन लीफ से, सूखे हुए पत्तों से, कार्डबोर्ड से, और नाइट्रोजन मिलेगा इस तरह से जो ग्रीन हम जो छिलके डालते हैं या फिर जो फलों के छिलके होते हैं, सब्जियों के छिलके होते हैं, उनसे मिलेगा। इसमें हम किसी भी प्रकार के खाना या जो हमारा कुक्ड वाला फूड होता है उनका इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि हमें जल्दी एक compost बनानी है जिसमें कोई स्मेल ना रहे, इसलिए हम इसमें केवल पत्तों का इस्तेमाल करेंगे, हरे पत्ते और सूखे पत्ते। तो देखिए अब हमने इसमें ग्रीन लीफ के बाद ऊपर थोड़ी सी खाद डाल दी है जो कि compost थी, और अब हम इसके ऊपर एक पूरी लेयर बना देंगे जो कि हम मिट्टी से इसे ढक देंगे। तो ये पूरी प्रोसेस है जो एक स्टेप में कंप्लीट होती है। इसमें हमने कंप्लीट तीन से चार लेयर बिछा दी हैं और उसके ऊपर हमने इस तरह से मिट्टी डाल दी है। और मिट्टी को पूरा ढक दें, आपके ग्रीन कोई भी पार्ट ऊपर से नहीं दिखना चाहिए। और मिट्टी को ढकने के बाद जो है आप अपनी compost bin को, अभी हमें इसको बिल्कुल भी नहीं मिलाना है, ऐसे ही लेयर को छोड़ देना है। हम इसमें पानी भी नहीं डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी जो हमने सब्जियों के छिलके डाले हैं उसमें ऑलरेडी बहुत सारा पानी है। और अब इस ट्रे की मदद से हम इसे ढक देंगे और ऐसे ही इसे किसी भी सीढ़ी एरिया में रख दीजिए जहाँ थोड़ी देर तो धूप आती हो लेकिन बहुत ज़्यादा धूप ना आती हो, वहाँ रख दीजिए। और अब देखिए छोटे वाला जो हमने लिक्विड पार्ट को कलेक्ट करने के लिए गमला लिया है उसमें इस गमले को इस तरह हम वहाँ पे फिट कर देंगे। तो ये हमारा पूरा compost bin बनकर तैयार है और इसमें हमने जो kitchen waste है उसको ऐड कर दिया है। दो से तीन दिन बाद देखिए हम जैसे ही इसको खोलते हैं तो ऊपर आप मॉइस्चर देख रहे हैं, मतलब हमारे जो है compost bin में मॉइस्चर लेवल सही है। और अब हम इसमें थोड़ा सा हमारा जो भी किचन का ग्रीन वेस्ट है उसे ऐड करेंगे, लेकिन उसके पहले हम इसे अच्छे से जो है चला लेंगे और इसे अप डाउन कर देंगे, मतलब ऊपर की जो चीज़ है उसे नीचे कर देंगे और नीचे के मैटर को हम ऊपर कर देंगे। ये प्रोसेस आपको हफ्ते में एक बार ज़रूर करनी है और अगर आप इसे तीन दिन में एक बार करेंगे तो आपकी जो कंपोस्टिंग की प्रोसेस है वो काफ़ी फास्ट हो जाएगी और आपका kitchen waste से जो compost बनाने का समय है वो कम से कम हो जाएगा और बहुत जल्दी डिकम्पोज आपका जो भी आपने वेस्ट मटेरियल डाला हुआ है, किचन से निकलने वाला जो भी आपका वेस्ट मटेरियल है वो बहुत जल्दी डिकम्पोज होगा। तो इस तरीके से आपको सारे जो compost bin में है उसको किसी भी इस तरह से खुरपी की मदद से उसे अच्छे से मिला देना है और उसमें ताकि एयर सर्कुलेशन बना रहे। मिलाने के बाद देखिए फिर हम इसमें थोड़ा सा डाल रहे हैं हमारा पुराना compost. compost हम इसलिए इसमें डाल रहे हैं क्योंकि compost में होते हैं बहुत सारे माइक्रोब्स। ये माइक्रोब्स हमने जो भी ग्रीन मैटर डाला है, जो भी हमने ब्राउन मैटर डाला है उसमें रिएक्ट करेंगे और जल्दी से जल्दी हमारे जो है किचन से निकलने वाले वेस्ट को डिकम्पोज करेंगे।
इसके बाद हमने यहाँ ये इस्तेमाल किया है दही। दही में बहुत अच्छे बैक्टीरिया होते हैं जो कि हमारे डिकम्पोज करने, मतलब kitchen waste से जो हमने पत्ते और सब्जियाँ डाली हैं उसे डिकम्पोज करने की प्रोसेस को काफ़ी फास्ट कर देंगे। तो आप चाहें तो दही का इस्तेमाल कर लें, दही नहीं है तो आप गुड़ का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं, लेकिन दही बहुत ज़्यादा अच्छा होता है तो आपको बाहर मार्केट से कोई भी वेस्ट डिकम्पोजर खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आप दही का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और फिर से हमने सेम इसमें प्रोसेस को दोहराने लगे हैं और अपना जो भी एक के बाद एक लेयर है आप सामने देख रहे हैं, हमने सब्जियों के छिलके डाले हुए हैं, अंडे के छिलके डाले हुए हैं, ऊपर से हम देखिए ये चाय पत्ती हमने इसमें डाली हुई है और ऐसे करके हमने फिर से एक लेयर तैयार कर दी है। इसके ऊपर हम डाल देंगे मिट्टी और मिट्टी से ऐसे कर देंगे कवर। लगभग हमारी 60 परसेंट सेवेंटी परसेंट compost bin अब भरकर तैयार है। लेकिन आप जैसे जैसे इसमें लेयर ऐड करते जाएंगे, दो हफ्ते बाद ये compost bin जैसे ही डिकम्पोजिशन की प्रोसेस स्टार्ट होगी तो आपका जो compost bin है वो धीरे धीरे खाली होती जाएगी। देखिए जैसे कि अब आप देख सकते हैं दो हफ्ते बाद हमारा जो है compost bin में कितना अच्छा डिकम्पोज हो गया है। जितने भी हमने kitchen waste डाला हुआ था लगभग वो सारा डिकम्पोज होने लगा है और कुछ पार्ट अभी बाकी है जिसे धीरे धीरे डिकम्पोजिशन प्रोसेस के थ्रू डिकम्पोज कर दिया जाएगा। आप नमी देख सकते हैं अपनी compost bin में, हमारी जो compost bin है देखिए नमी बिल्कुल एक्यूरेट है, ना ही बहुत ज़्यादा हमारा मैटर गीला है और ना ही बहुत ज़्यादा सूखा है। यदि आपका मैटर बहुत ज़्यादा सूख जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी स्प्रिंकल कर दीजिए, बहुत ज़्यादा पानी मत डालिए वरना ये जो है आपका गीला हो जाएगा पूरा जो आपने compost आप बना रहे हैं और फिर वह क्या है उसकी प्रोसेस स्लो हो जाएगी। तो ये इसके बाद देखिए ये जो हमारा है आप देख सकते हैं कि कितने अब compost बनने के बाद नीचे पहुंच गया है और अब फिर से उसमें 60 परसेंट जो स्पेस उसने लिया है और 40 परसेंट खाली है। और लगभग अब आप ये देख रहे हैं तो ये हमारा 28 दिन बाद का रिजल्ट है और बिल्कुल अब खाद बनकर तैयार हो चुकी है और इसका इस्तेमाल हम अपने गार्डन में कर सकते हैं। लेकिन इसे हम ऐसे ही चलाते रहेंगे दो तीन बार, दो तीन दिन में, और एक हफ्ते तक इसमें जो भी चीज़ अगर डिकम्पोज होने को रह गई है तो वो भी अच्छे से डिकम्पोज हो जाएगी और फिर हम इस, इसे अपने गार्डन में इस्तेमाल करेंगे और आपको दिखाएंगे कि इसे हमें कैसे इस्तेमाल करना है, क्योंकि इस खाद को सही तरीके से इस्तेमाल करना भी बहुत ज़रूरी होता है ताकि आपको एक अच्छा रिजल्ट मिले। ये पूरे तीस दिन बाद आप देखिए हमारी खाद बनकर अब तैयार है और आप देख सकते हैं हमने एक तेरह इंच के जो गमले में इतनी सारी जो है ऑर्गेनिक खाद तैयार कर ली है और अब इसे किसी भी तरह से छानने की ज़रूरत नहीं है, ना ही अब इसमें से कोई भी चीज़ ऐसी बची हुई है जो डिकम्पोज नहीं हुई है। ये देखिए हमने बड़ा गमला जब हटाया तो छोटे गमले में हमें इतना लिक्विड पार्ट भी मिला है, मतलब ये जो लिक्विड है वो बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर से भरा हुआ है। ये ऑर्गेनिक लिक्विड fertilizer है।
इसे हम अपने पानी में, कैन जो होती है पाँच लीटर पानी में इसे डिजोल्व कर लेंगे, क्योंकि इसकी हमें थोड़ी सी मात्रा मिली है तो हम इसको पाँच लीटर पानी में डिजोल्व कर लेंगे। आप वन टेन का रेशो रखिए, मतलब जितना आप लिक्विड मिला रहे हैं उसका टेन परसेंट आपको पानी मिलाना है और इस पानी को हम जो है अपने गार्डन के प्लांट में दे देंगे, जो कि एक लिक्विड fertilizer की तरह काम करता है और बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं हम गुलाब के पौधे में इसे दे रहे हैं और यह काफ़ी अच्छा हमें रिजल्ट देता है। इसके बाद जो हमने खाद बनाया है उसे देने के लिए सबसे पहले आपको अपने जो पौधे लगाए हुए हैं उसके गमले या ग्रो बैग में इस तरह से हल्की सी गुड़ाई करनी है, ताकि आपकी जो, जो पौधे हैं उसकी जड़ें हमें दिखने लगें और इन जड़ों पर फिर हम देंगे हमारा organic fertilizer. एक पौधे में लगभग दो मुट्ठी organic fertilizer जो हमने kitchen waste compost तैयार किया है वो काफ़ी होता है और उसे देने के बाद आप ऊपर की मिट्टी को ढक दीजिए और इसमें पौधे में दे दीजिए ढेर सारा पानी। और इस तरह से आप अपने जो भी पुराने गमलों हैं उस गमले हैं उसमें पंद्रह से बीस दिन के अंदर से इस kitchen waste compost से तैयार की गई ऑर्गेनिक खाद को दे सकते हैं। और आप देख सकते हैं kitchen waste खाद का कमाल, देखिए कितनी अच्छी मिर्च हमें इसमें मिली है और पूरा पौधा मिर्च से भरा हुआ है। मैं अपने गार्डन के सभी पौधों में केवल गोबर की खाद और kitchen waste से बनाई गई ऑर्गेनिक खाद का ही इस्तेमाल करता हूँ। kitchen waste से जो खाद बनती है वो दुनिया की सबसे अच्छी खाद होती है और इसमें सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो पौधों को ज़रूरी होते हैं, जिसमें कि एनपीके मतलब नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, साथ में इसमें मैक्रो न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं जिसमें थोड़ी मात्रा में हमारे पौधों को ज़रूरत होती है, कैल्शियम, मोलिब्डेनम और बहुत सारे जो ज़रूरी होते हैं, सल्फर, जिंक, ये सारी चीज़ें इसमें मौजूद होती हैं। इसलिए kitchen waste से आप देख सकते हैं हमें कितना अच्छा रिजल्ट मिला है और कितनी अच्छी हमारी जो है सब्जियां हमारे गार्डन पे हो रही हैं। तो अगर आप भी इस तरह से अपने घर में निकलने वाले kitchen waste का इस्तेमाल करेंगे और मेरे बताए गए तरीके से खाद बनाएंगे तो आप बिना किसी स्मेल के, बिना किसी जो है कीड़ों के आप बहुत अच्छी ऑर्गेनिक खाद तैयार कर सकते हैं, वो भी अपने किचन से निकलने वाले वेस्ट पार्ट से, जो कि आप dustbin में फेंक देते हैं। सूखा और गीला कचरा मिक्स हो जाता है तो वह बाहर जाकर बर्बाद हो जाता है। तो अपने घर में इस तरह से खाद ज़रूर बनाएं। ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में इस वीडियो को और भी लोगों के साथ शेयर करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।